तो बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे प्रोफेसर बीरबल साहनी का जीवन परिचय और उनका बॉटनी में योगदान। जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं इनका जीवन परिचय। इनका जन्म 14 नवंबर अठारह सौ इक्यानवे में पंजाब में हुआ था। ये बॉटनी में जीवाश्म वनस्पति विज्ञान के विशेषज्ञ थे और इनको भारतीय वनस्पति जीवाश्म विज्ञान का जनक भी कहते हैं या फादर ऑफ इंडियन पैलियोबॉटनी भी कहा जाता है। और अगर हम इनके निधन की बात करते हैं तो 10 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इनका निधन हुआ था। तो आइए हम समझते हैं पैलियोबॉटनी की परिभाषा। पैलियोबॉटनी यानी वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसमें जीवाश्म पौधों का अध्ययन किया जाता है। ये पौधे पृथ्वी की लेयर से या चट्टानों की लेयर से हमें मिलते हैं। पैलियोबॉटनी दो शब्दों से मिलकर बना है। पैलियो का मतलब होता है ओल्ड या प्रिमिटिव या पुराने, और बॉटनी का मतलब प्लांट से है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कुछ फॉसिल्स हैं प्लांट्स के जिनका इन्होंने अध्ययन किया था। जुरासिक युग के जो अनावृत बीजी या जिम्नोस्पर्म के पौधे थे उनमें पेंटोला-, पेंटोजाइलेल से संबंधित खोजों पर विशेष योगदान दिया था। आप यहाँ पर देखते हैं साइकेडोफाइटा डिवीजन के अंतर्गत जो क्लास पेंटो, पेंटोजाइलोप्सिडा है, इसके अंतर्गत पेंटोजाइलेल्स का अध्ययन इन्होंने किया था। जनरली हम आपको बता दें पेंटोजाइलॉन्स एक स्टेम होता है जो कई सेंटीमीटर मोटा होता है। पेंटोजाइलेल्स एक ऐसा एक्सटिंक्ट वर्ग है जो साइकेडोफाइटा तथा कॉनिफेरोफाइटा से मिलता जुलता है। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं पेंटोजाइलॉन का डायग्राम। उनके विशेष प्रयत्नों से बीरबल साहनी इंस्टीट्यूट ऑफ पैलियोबॉटनी की स्थापना 1946 में की गई, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस संस्थान की विश्व में मान्यता है। इस संस्थान में संसार के विभिन्न भागों के वैज्ञानिक आकर काम भी करते हैं। 1946 में ही पैलियोबॉटनिकल सोसाइटी की स्थापना भारत में हुई थी। इसका आप लोगो देख सकते हैं। और लखनऊ से ही पैलियोबॉटनिस्ट नाम का एक जर्नल भी पब्लिश होता है। Thank you. तो जुड़े रहिए हमारे चैनल पर ऐसे ही नए-नए लेक्चर देखने के लिए।